दोस्तों ई-मीडिया वेब एंड एप के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो एक स्पेशल news portal के लिए है। प्लस अगर आप इस तरह का news portal बनवाना चाहते हैं ई-मीडिया वेब एंड एप के साथ तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven double nine double nine zero six one zero nine. दोस्तों, आज का जो news portal आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, बड़ा ही अमेजिंग लुक, बड़ा ही ब्यूटीफुल लुक, बड़ा ही प्रोफेशनल लुक, क्रिएटिव लुक और दोस्तों फीचर्स से भरपूर ये news portal. मतलब इसके बारे में मैं अगर जितनी तारीफ करूँ उतनी कम है। दोस्तों, ये news portal बड़ा ही क्लासी news portal आप सभी के बीच में आप देख पा रहे हैं। सीमांचल लाइव डॉट कॉम इसका नाम है। ये हमारे एक स्पेशल क्लाइंट है, उन्होंने हमसे बनवाया है। चूँकि मैं आपको अपने प्रीवियस वीडियो में, मतलब पुराने वीडियोस में भी बता चुका हूं कि हर पोर्टल अपने बजट और अपने जो फंक्शनैलिटी है उसके अकॉर्डिंग उसकी प्राइस रेंज होती है और प्राइस रेंज के अकॉर्डिंग उसका डिज़ाइनिंग तैयार होता है। आप कम प्राइस में बनवाना चाहते हैं वो news portal भी अवेलेबल है प्रोफेशनल प्राइस में, अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए काम करना चाहते हैं। क्योंकि अगर अभी मैं आपको जिस पोर्टल के बारे में बता रहा हूँ, ये पोर्टल पाँच साल के रजिस्ट्रेशन के साथ में कंप्लीट है दोस्तों। इसमें मतलब पाँच साल तक आपको रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना होगा। आप पूरी जानकारी के लिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। थोड़ा इस पोर्टल के बारे में सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे देता हूं कि पोर्टल में क्या फंक्शनैलिटी है, किस प्रकार से काम करता है। दोस्तों, इसमें फीचर्स कई सारे हैं। चूंकि मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा न करते हुए जितने फीचर्स आपको बता सकता हूं वो इसमें बता देता हूं। प्लस आपको ये बता दूंगा किस प्रकार से इस news portal में न्यूज़ को लगाने का फंक्शन है, किस प्रकार से आप न्यूज़ लगा सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ्रंट पेज पे जो आपको दिख पा रहा है, ये बड़ा ही सुंदर सा क्रिएटिव सा लोगो है। ऊपर की तरफ आप देख पा रहे हैं, आपको आज की तारीख दिख रही है और आप आज का दिन दिख रहा है। ब्रेकिंग न्यूज़ में जो इसमें लेटेस्ट न्यूज़ अभी डली हुई है एज ए डेमो के तौर पर, उन्हें ये यहाँ पर शो कर रहा है ब्रेकिंग टिकर के रूप में। देखिए, बड़े ही सुंदर तरीके से ब्रेकिंग की इस जो स्ट्रिप होती है उस तरीके से। ये सभी कैटेगरीज हैं जो डिफ़ॉल्ट कैटेगरी, जो एक रिक्वायर्ड कैटेगरीज होना चाहिए news portal में। होम, सिटी, जिला, प्रदेश, देश विदेश, राजनीति, मनोरंजन, खेल, धार्मिक, अजब गजब, शिक्षा, स्वास्थ्य, संपर्क। अब अगर आप नीचे की तरफ आते हैं, इसके हीरो सेक्शन में आप अगर आप देखते हैं तो दोस्तों इसके हीरो सेक्शन में आपको दिखता है। तो दोस्तों अब जैसे अभी हमने एक न्यूज़ ओपन कर लिया, चलिए इसको होम पेज पर हम आते हैं। होम पेज पर आने के बाद आप देख पा रहे हैं कि इसका जो हीरो सेक्शन है काफ़ी सुंदर दिखाई देता है। देखिए जो लेटेस्ट न्यूज़ अभी इस पर डली हुई है, एज ए डेमो के तौर पर अभी न्यूज़ डाल रखी है, क्योंकि news portal जस्ट कंप्लीट हुआ है और जो हमारे क्लाइंट है उनके द्वारा अभी इस पर ज़्यादा न्यूज़ डाली नहीं गई है, मतलब न्यूज़ लगभग डाली नहीं गई है। अभी ये हमारी तरफ से डेमो के तौर पर, क्योंकि news portal भरा भरा लगे तो उसके लिए ये यहाँ पर हमने कुछ ऐड कर रखी है न्यूज़। देखिए हीरो सेक्शन में जो लेटेस्ट न्यूज़ है अलग अलग डिज़ाइंस में, अलग अलग एक सुंदर पैटर्न में आपके सभी के बीच में आती है।
नीचे की तरफ जाते हैं, जो ट्रेंडिंग न्यूज़ चल रही है, मतलब आपके news portal पर जो अभी ज़्यादा पॉपुलर न्यूज़ है वो यहाँ पर देखिए उसका ये, अ, सेक्शन है, ये वहाँ पर दिखा रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे केटेगरी का सेक्शन है, जितनी केटेगरी आपके पोर्टल के अंदर है उसमें जितने समाचार लगे हुए हैं, देखिए ये वो कैटेगरीज दिखा रहा है और कितने उसके अंदर समाचार लगे हुए हैं वो भी आपको काउंटिंग दिखा रहा है। चलिए अब नीचे की तरफ आते हैं। देखिए ये एडवर्टाइजिंग का सेक्शन है। एडवर्टाइजिंग में अगर आप देखेंगे तो देखिए ये एडवर्टाइज का सेक्शन है, स्लाइडर लगा हुआ है, नए नए एड, ये अभी हमारा एड चल रहा है, news portal बनवाएं, और यहाँ पर आप जितने ऐड लगाना चाहें अनलिमिटेड ऐड आप इसके अंदर स्लाइड्स लगा सकते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिव है। मतलब साइज़ अगर बड़ा छोटा भी होगा आपके design का तो उस design को काटेगा नहीं। कई वेबसाइट जो इधर उधर से बनवाते हैं उनमें कई प्रॉब्लम ये रहती है, आपके design को हर बार रिसाइज़ करना पड़ता है, क्योंकि design अगर बड़ा छोटा है तो कट जाता है आइट साइड से, उसके कारण जो मेन मैटर है वही छुप जाता है। चलिए नीचे की तरफ बढ़ते हैं। अब देख पा रहे होंगे आप देश विदेश की कैटेगरी यहाँ पे आ गई है। अब दोस्तों जो मैं स्पेशल फीचर्स की बात कर रहा था, इसमें स्पेशल फीचर्स आपको दिखना शुरू हो जाएंगे। देखिए यहाँ पे हिंदू पंचांग लगा हुआ है, इसको अपडेट आपको करने की आवश्यकता नहीं है, ये ऑटोमेटिक अपडेट होता है। जो लेटेस्ट जो भी इसमें पंचांग की जानकारी है ये ऑटोमेटिक अपडेट होती रहती है। तो दोस्तों ये भी एक बड़ा ही शानदार फीचर आपको अपने पोर्टल के ऊपर ही मिल जाता है, आपके पाठकों को मिल जाता है। प्रदेश की कैटेगरी, जिले की कैटेगरी, सारी कैटेगरीज मिल जाती है आपको यहाँ पर। लेटेस्ट, पॉपुलर, रिसेंट पोस्ट, इन सभी की कैटेगरी भी आपको यहीं पर देखने को मिल जाती है। अब दोस्तों नीचे की तरफ चलते हैं, आपको एक और विज्ञापन का सेक्शन आ जाता है जो हमने डाल रखा है। अब दोस्तों नीचे की तरफ आते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको अलग-अलग कैटेगरीज के साथ में यहाँ पे एफएम का ऑप्शन भी मिलता है दोस्तों। लाइव एफएम मतलब आपके पोर्टल पे आपके पाठक समाचार पढ़ते पढ़ते मनोरंजन भी कर सकते हैं, गाने भी सुन सकते हैं। देखिए मैं आपको चला के बता देता हूँ। ये रेडियो अभी इस पर जो भी चल रहा होगा वो रेडियो की आपको आवाज़ सुनाई देगी। अगर आप सुन पा रहे होंगे तो आपको आवाज़ आ रही है। इसको कम वॉल्यूम भी कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसे हमने यहाँ पर चार चैनल्स दे रखे हैं, आपको चार तरह के आप रेडियो बैंड यहाँ से सुन सकते हैं। ये भी काफ़ी एक अच्छा फीचर हो जाता है दोस्तों। फिर उसके साथ में जब आप और नीचे की तरफ आते हैं तो दोस्तों आपको कैटेगरीज मिल जाती है। अब ये यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, देखिए एक सबसे अच्छी बात है आपके समाचार सारे व्यवस्थित रूप में सुरक्षित रहेंगे फोल्डर वाइज। अगर आप एक साल दो साल भी आपको हो जाता है तो इस तरीके से सारे महीनों की तारीख फोल्डर्स बन जाएंगे। आप किसी पे भी क्लिक करेंगे तो वो फोल्डर आप सभी को, मतलब सारे समाचार उस महीने के आपको दिख जाएंगे। तो इससे आपको समाचार ढूंढने में काफ़ी आसानी होगी। दूसरी चीज़, उसके नीचे जो एक ये सर्च कैलेंडर दिया हुआ है, ये तारीख देखने का कैलेंडर नहीं है दोस्तों, ये कैलेंडर का फीचर बड़ा ही क्लासी है। अगर आप किसी भी तारीख के ऊपर क्लिक करेंगे तो उस तारीख को जो समाचार लगाया गया था वो सभी समाचार हमें यहाँ देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों एक और बड़े ही बेहतरीन अभी के समय के फीचर की बात करता हूँ। देखिए अभी कोरोना वायरस की अपडेट्स मार्केट में चल रही है, तो कोरोना को लेकर जो भी अपडेट रहेगी वो यहाँ पर आपको दिख जाएगी और फुटर सेक्शन आ जाता है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं, क्योंकि इसके फीचर तो मैं आपको डिटेल में बताना शुरू करूँ तो दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा।
अगर इस तरह का news portal आप हमसे बनवाना चाहते हैं तो आप ई-मीडिया वेब एंड एप से संपर्क करके बड़े ही सुंदर और अपने बजट में भी आप news portal बनवा सकते हैं। आप हाई बजट में एक professional long term news portal भी बनवा सकते हैं। अगर आपका बजट कम है तो भी आप हमसे संपर्क करके अपना news portal कस्टमाइज करवा सकते हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस पोर्टल पे आपको समाचार किस प्रकार से लगाना है। तो दोस्तों इसके डैशबोर्ड पे हम आ गए, मतलब इसका लॉगिन पैनल, एडमिन पैनल के ऊपर हम आ गए हैं। इसको लॉगिन हमने कर लिया है। लॉगिन करने के बाद आपको इस तरह का व्यू देखने को मिलता है अपने डैशबोर्ड के अंदर, अपने एडमिन पैनल के अंदर। हम अभी सीख रहे हैं आपको समाचार किस प्रकार से लगाना है। तो दोस्तों आप उल्टे हाथ की तरफ देखेंगे, यहाँ पे सेकंड नंबर का ऑप्शन है पोस्ट। तो दोस्तों पोस्ट पे कर्सर ले जाते ही आपको चार ऑप्शन देखने को मिलते हैं, all post, add new, category और टैग। अभी कई सारे और ऑप्शन भी हैं, उन्हें भी मैं अगले वीडियोस में आपको क्लियर करूंगा। आज हम देख लेते हैं किस प्रकार से आपको समाचार लगाना है, किस प्रकार से आप नई केटेगरी ऐड कर सकते हैं। दो चीज़ें आज इस वीडियो में हम जान लेते हैं। तो अगर आप चाहें तो सीधे डायरेक्टली जाके आप पोस्ट पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप सेकंड नंबर के ऑप्शन डैशबोर्ड के नीचे पोस्ट पर क्लिक करते हैं तो जितनी पोस्ट आपकी वेबसाइट के ऊपर, मतलब जितनी न्यूज़ आपकी वेबसाइट के ऊपर अभी लगी हुई है, आपको वो सभी दिखना शुरू हो जाएंगी। देखिए ये लिस्ट आ गई है। इस लिस्ट में अभी जितनी न्यूज़ आपके पोर्टल पर ये लगी हुई है ये सभी आपको दिख रही हैं। देखिए ये सारी पोस्ट लगी हुई दिख रही हैं। इन्हें अगर आप एडिट करना चाहते हैं, मान लीजिए कुछ हेडलाइन चेंज करना है, डिटेल्स में कुछ डिटे, डिटेल्स उसकी चेंज करना है, न्यूज़ चेंज करना है, तो आप यहाँ से एडिट के बटन पे क्लिक करके उसे चेंज भी कर सकते हैं। अगर डिलीट करना है तो पास में रेड कलर का ट्रेश ऑप्शन है, यहाँ से उसे डिलीट कर सकते हैं। व्यू के बटन पे क्लिक करेंगे तो वो समाचार पोर्टल पे किस प्रकार से दिख रही है वो दिख जाएगा। क्विक एडिट पे क्लिक करते हैं तो आप उसकी यहाँ से क्विक एडिट करके हेडलाइन और केटेगरी चेंज कर सकते हैं। अब हम बात कर रहे हैं कि नई पोस्ट किस प्रकार से लगाना है। जैसे मैंने आपको बताया कि पोस्ट पे क्लिक करने के बाद सेकंड नंबर का ऑप्शन है ऐड न्यू, तो आप यहाँ से भी क्लिक कर सकते हैं और देखिए यहाँ पर ऊपर भी आ रहा है ऐड न्यू। अब आप क्लिक करेंगे ऐड न्यू के ऊपर या यहाँ से भी आप क्लिक करेंगे तो इस पेज पे हो जाएगा। अब आपको पोस्ट लगाना है जहाँ से आप न्यूज़ लगाना वाले हैं, वो वाला पेज आपके सामने ओपन हो रहा है। ओपन होते ही ये आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। इस प्रकार से दिखने के बाद देखिए दोस्तों आपके सामने ये व्यूज़ ओपन हो रहे हैं। जी हाँ, तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि ये सभी जो ऑप्शन हैं इनके क्या काम है और किस प्रकार से ये फंक्शनैलिटी काम करेगी। तो सबसे पहले आ जाता है हमको ऐड टाइटल। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे लिखा हुआ ऐड टाइटल, मतलब आपको अपने समाचार का हेडलाइन डालना है। दोस्तों यहाँ पर डलेगी हेडलाइन, ऐड टाइटल में आपके समाचार की हेडलाइन डलेगी। दूसरा ऑप्शन है सब टाइटल। जैसे हर समाचार की एक सब हेडलाइन भी होती है। जैसे उदाहरण के लिए एक मैं आपको बताता हूं कि जैसे उज्जैन नागदा रोड पर हुआ एक्सीडेंट, और सब टाइटल में आ जाएगा कि दो लोगों की हुई मौत, तीन हुए घायल। तो दोस्तों इस तरह से हेडलाइन और सब, चूंकि आप news portal बनवा रहे हो इस विषय की जानकारी आपको और ज़्यादा अच्छे तरीके से होगी। तो दोस्तों यहाँ पर आ जाती है हेडलाइन, यहाँ आ जाती है उसकी सब हेडलाइन। नीचे की तरफ जो ये खाली बॉक्स आपको मिला हुआ है, इस खाली बॉक्स में आपको अपने न्यूज़ की डिटेल डालना है, जो पूरी डिस्क्रिप्शन होती है वो आपको डालना है। तो ये है डिस्क्रिप्शन बॉक्स। अब आप देख पा रहे होंगे सीधे हाथ की तरफ पहले बॉक्स पे लिखा हुआ है पब्लिश, तो इसे हमें सबसे लास्ट में यूज़ करना है। सबसे पहले आपने डाल ली हेडलाइन, फिर डाली सब हेडलाइन, उसके बाद में आपने डिस्क्रिप्शन मतलब न्यूज़ की डिटेल डाल ली। अब यहाँ से वो जो समाचार है वो किस केटेगरी का है, आपको ये सेकंड नंबर के राइट हैंड के सेकंड बॉक्स पे केटेगरी सिलेक्ट करना है। आपका समाचार हो सकता है देश विदेश का हो, आपके क्षेत्र का हो तो सिटी समाचार में आ जाएगा, जिले का समाचार हो जिले में आ जाएगा, प्रदेश, देश, धार्मिक। तो दोस्तों यहाँ से आप सभी तरह की, अगर आप चाहें तो दो केटेगरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं, चार भी कर सकते हैं, सभी भी कर सकते हैं, या फिर जिस केटेगरी में पर्टिकुलर उस समाचार को डालना है उस केटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं। क्यों? ताकि जब उस पोर्टल को, जैसे आपके पोर्टल में ये जो केटेगरी है, तो जब आपने अगर मान लीजिए कोई समाचार को जिले में डाला है तो जिले पे क्लिक करने पे वो समाचार जो जिले के अंदर डाले गए हैं वो सभी बस वही दिखाएगा, बाकी दूसरे समाचार नहीं दिखाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप सिलेक्ट कर लें। अब आपको यहीं पर मैं एक दूसरे ऑप्शन के बारे में भी बता देता हूं कि जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे उल्टे हाथ की तरफ में केटेगरी का ऑप्शन है, तो अगर आप चाहें तो दोस्तों इस केटेगरी को यहाँ से भी आप ऐड कर सकते हैं। मतलब अभी ये जितनी केटेगरी दोस्तों आपको पोर्टल के ऊपर दिख पा रही है, ये इतनी केटेगरी, इसके अतिरिक्त भी अगर आप कोई केटेगरी ऐड करना चाहते हैं बाद में भी तो आप खुद ही ऐड कर सकते हैं। आपको अब जब भी आप ये यहाँ पर केटेगरी पे क्लिक करेंगे ये पेज आपके सामने ओपन होगा। अब ये साइड में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है नेम, स्लग, पेरेंट केटेगरी और add new, add new category का बटन है। तो सबसे पहले आप नेम में आपकी जो भी केटेगरी है, मान लीजिए आप कुछ नया डालना चाहते हैं, मान लीजिए मेरा शहर नाम से डालना चाहते हैं तो वो ऐड कर लेंगे। ऐड करने के बाद में स्लग में आपको कुछ भी नहीं डालना है। पेरेंट केटेगरी, अगर मान लीजिए कोई ऐसी केटेगरी डाल रहे हैं जो जैसे मान लीजिए आपने डाला मेरा शहर, तो मेरा शहर जिले के अंदर आना चाहिए, मतलब जिला केटेगरी के अंदर वो सब केटेगरी होना चाहिए, तो आप यहाँ से जिला सिलेक्ट कर सकते हैं। वैसे मैं आपको रिकमेंड करूंगा इनको कुछ भी चेंजेस मत कीजिए, आप बस नई केटेगरी ऐड करने के लिए यहाँ पर केटेगरी का नाम डाल दीजिए और सीधे ऐड न्यू केटेगरी कर दीजिए, तो यहाँ पे वो केटेगरी ऐड हो जाएगी। एक उसका शॉर्टकट भी मैं आपको बता देता हूँ, इस पेज पे ना आते हुए डायरेक्ट जब आप समाचार एडिट कर रहे हैं तो जो केटेगरी का ऑप्शन है वहीं पर नीचे आ जाता है आपको ऐड न्यू केटेगरी, उस पर क्लिक करके आप यहाँ केटेगरी ऐड कर देंगे। देन आप नो पेरेंट केटेगरी यहाँ पे भी कुछ सिलेक्ट ना करें, सीधे ऐड न्यू केटेगरी कर दें। अब दोस्तों उसके बाद में एक ऑप्शन हमें नीचे मिलता है टैग का ऑप्शन। टैग क्या होता है वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे किसी भी समाचार को हम सर्च करते हैं अगर आपकी वेबसाइट पे, जैसे आपकी वेबसाइट में यहाँ पर सर्च बार है, जो भी सर्च ऑप्शन आपको मिलते हैं, तो उन सर्च ऑप्शंस के अंदर जब आप अपने समाचार का कोई डिटेल डालते हैं, जैसे एक्सीडेंट, कार की टक्कर, ऐसे जो ये कीवर्ड होते हैं, जो ये शब्द होते हैं, उन शब्दों को आप यहाँ पर जैसे नेम तो कॉमा लगा दीजिए, फिर सिटी, जैसे ये सभी टैग डालते हैं और कॉमा लगाते जाइए। जब आप कॉमा लगाते जाएंगे और यहाँ पे ऐड न्यू कर देंगे तो वो सभी टैग आ जाएंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालें तो भी कोई मतलब डालें तो अच्छा है, नहीं डालें तो कोई दिक्कत नहीं है, ये ऑप्शनल है। फिर लास्ट ऑप्शन आ जाता है फीचर इमेज, मतलब आपके समाचार की जो फोटो है। तो यहाँ पे जैसे ही आप फीचर इमेज पे क्लिक करेंगे ये पेज ओपन होगा दोस्तों। ये पेज ओपन होने के बाद में आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, एक है मीडिया लाइब्रेरी। मीडिया लाइब्रेरी में जो आपकी वेबसाइट के ऊपर फोटोज़ डले हुए हैं वो सभी फोटोज़ दिखेंगे, जैसे लोड हो रहा है, ये देखिए वेबसाइट पे जितने फोटोज डले हुए हैं वो दिख रहे हैं। और वहीं अगर आप नया फोटो आपको डालना है तो आप अपलोड पे जाके अपने कंप्यूटर में जहां पर भी फोटो रखा है वहां से उसे सिलेक्ट कर लीजिए और ओपन कर लीजिए। वो अपलोड होकर यहाँ पर आ जाएगा और इस तरीके से आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करते ही वो यहाँ पर दिखने लगेगा। अब दोस्तों आपकी प्रक्रिया कंप्लीट हो गई है समाचार लगाने की। आप रेगुलर जब इसे लगाएंगे तो ये दो मिनट का काम भी नहीं है, सिर्फ आपको डालना है। फिर से रिवाइज कर देता हूँ, आपको राइट हैंड साइड पे पोस्ट पे क्लिक करना है, एड न्यू पे पोस्ट क्लिक करना है, हेडलाइन डालना है, उसकी सब हेडलाइन डालना है, डिस्क्रिप्शन आपको डालना है, आपको कैटेगरी सिलेक्ट करना है, टैग ऑप्शनल अगर आप डालना चाहें तो, और फीचर इमेज सेट करना है। बस ये चीज़ें आपने ऐड करने के बाद जैसे ही इसे पब्लिश बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी न्यूज़ आपके पोर्टल के ऊपर आपको टॉप पेज के ऊपर दिखने लगेगी, प्लस जिस कैटेगरी के अंदर आपने डाला है उस कैटेगरी में दिखने लगेगी। तो दोस्तों आई होप आपको इस वीडियो में क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से आपको अपने पोर्टल के ऊपर समाचार को ऐड करना है। अगर आपने कोई लो बजट पोर्टल बनवाया है उसमें थोड़े ऑप्शन चेंज है, अगर आपने इस तरीके का थोड़ा हाई बजट और प्रोफेशनल पोर्टल बनवाया है इसमें कुछ ऑप्शन अलग हैं, इसलिए आपको वीडियो के माध्यम से मैंने बता दिया। इस तरीके से आप पोस्ट लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आप news portal बनवाना चाहते हैं, वेबसाइट बनवाना चाहते हैं, शॉपिंग साइट बनवाना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर लीजिए 7999906109 पर। हम आपको बेहतरीन बेहतरीन सर्विस और बेहतरीन लुक के साथ में news portal और website design करके देंगे। साथ ही अगर आप news media website, news portal, शॉपिंग पोर्टल से रिलेटेड जानकारियाँ चा, पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों वीडियो ये वाला पसंद आया हो तो इसे लाइक करें। मिलता है अगले वीडियो में, नमस्कार।